हलो दोस्तों विल्कम बैक अगेंटू रियल स्टेट मित्र हम इस्वत खड़े हैं रायपूर शहर के मद इस्तित एक सेमिकमर्शर बिल्डिंग में जहां आपको मिलेगा सभी के जरुत अनुसार 1BHK, 2BHK and 3BHK के रेसिदेंचल अपार्टमेंट्स and ओफिसेस यह एक G-9 की सेमिकमर्शर बिल्डिंग है जहां पर आपको मिलेंगे दोनों कॉर्नर पे वो दूसरा कॉर्नर है वहां पर भी आपको मिलेंगे दो ऐलिवेटर्स and staircase यहां पर भी आपको मिलेंगे दो हाई स्पीड ऐलिवेटर्स and staircase काफी बहतरीन बिल्डिंग है G-9 की बिल्डिंग है औ और यहां पर आपको ground floor और 1st floor पर मिलेंगे shops, 2nd, 3rd, 4th and 5th floor पर मिलेंगे offices and 6th, 7th, 8th, 9th floor पर आपको मिलेंगे residential apartments, हम इस वक खड़े हैं 7th floor पर और सबसे पहले हम विजिट करेंगे हमारा 2 and 3 BHK के residential apartment, तो दोस्तों देख सकते हैं, यह मेरे सामने 2 BHK है और 3 BHK flat है, काफी sizes available ह 2 and 3 BHK में भी, तो सबसे पहले हम देखेंगे हमारा 3 BHK flat, यह पहतरीन एक corner का 3 BHK flat है, यह hall हो गया आपका पूरा, यहां पे, and left मेरा एक first bedroom है, with attached right path, जैसे हमें आपको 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 एक corner का flat है, तो हर room में आपको balcony और रायपूर शहर का पूरा नजारा मिलेगा, ठीक मेरे सामने है, Holy Cross Kappa School, और यह विदानसवार, road, moa bridge, और ठीक मेरे पीछे शंकर नगर, हम आगे बढ़ते हैं, यह हमारा hall हो गया, जैसे मेरा आपको बता है, entrance door, और ठीक इस तरफ आपका है kitchen, with granite and wash area, हम आगे चलते हैं, यहां आपका है master bedroom, और यह third bedroom, पहले master bedroom देख लेते हैं, master bedroom में भी attached balcony, with attached light bath and dressing area, यह आपका attached balcony होगी, पूरा रायपूर शहर का नजारा है, यहाँ पे आपके लिए, विदानसवा रोड, moa bridge के बिलकुल सामने, G plus 9 की semi commercial building, और यह पूरा रायपूर शहर का नजारा आपको दिखेगा, गर आप रायपूर शहर में रेके, Bombay शहर का नजारा लेना चाहते हैं, तो यह project आपके लिए है, आगे बढ़ते हैं, हम दीखते हैं हमारा third bedroom, यह हमारा third bedroom है, with attached balcony and light bath, इसलिए मैं आपको बताया, route fishing है, यह corner का flat है, 1300 square feet का 3BHK apartment, इसका rate है, 45.6 lakh rupees including all, इसमें आपका 2 साल का maintenance, electrification charges, आपका GST, आपका parking, आपका clubhouse membership, सब included है, 46.5 plus registry, 1300 square feet का 3BHK flat, वैधरी 3BHK flat, चलिए हम देख लेते हैं हमारा 2BHK flat, दोस्तों इस building में काफी sizes available हैं, तो मैं आभी आपको सिर्फ डेमो के लिए 2 flat दिखा रहा हूं, 2BHK and 3BHK, यह आपका 2BHK flat है, 1150 square feet का 2BHK flat, यह आपका hall हो गया, यहाँ पे एक lobby दी गई है, चोटी सी, और यह भी एक corner का 2BHK flat है, यह आपका kitchen हो गया, kitchen with wash area, बहुत प्यारा ventilation है, बहुत प्यारा cross ventilation है यहाँ पे, यह आपका हो गया master bedroom, सामने बहुत प्यारा master bedroom है, और यहाँ पे आपका है dead bath और यह dressing area, एक छोटा सा दिया गया है, हम देख लेते हैं हमारा second bedroom, उससे पहले यह आपका common light bath और यह आपका हो गया second bedroom, इसमें भी एक balcony दी गई है, और रायपूर शहर का पूरा नजारा, यह पीछे में आपको जो दिख रहा है, यह है 36 गड़ होस्पिटल रायपूर शहर के मध्यर स्थित, सामने आपको दिखेगा शंकर नगर का टीवी टावर और पूरा शंकर नगर इरिया है, हम इसा थड़े हैं लोधी पारा चौक पली साइट पे, काफी भेदरी नजारा, आगे बढ़ते हैं, नहीं दो ही करेना, तो मैंने आपको दिखाया 2BHK का एक रचेहल अबार्टमेंट और 3 Wasnnell Health Rel pains, थे सुर्डिंट स्कार्पेट में 4 बच्रिच्ट्टी अर純र थे सकार्जिस्ट्री इंक्ट्डफिश्ट्री इंक्लُडिंग ऑल चाज़जेस बहत है कि अधिक है ओर ड़को ब्हुत है कौझप क का पहूंत हुआ धिल्ग के लिए नहीं कि अधिक दिनें । और rates के लिए आप description में जा सकते हैं अधिक जानकरी के लिए आप मुझे संपक कर सकते हैं स्क्रीन पर दिए गए नमर पर Real Estate Method Thank You अधिक जानकरी के लिए आप मुझे संपक कर सकते हैं